हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं Prony Brake Dynamometer के बारे में। देखिए डायनामोमीटर पे पहले भी वीडियो बनाई है मैंने, तो वो अगर देखना चाहते हैं तो ऊपर लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। रोप ब्रेक डायनामोमीटर के बारे में हमने किया हुआ है। तो हमारे पास अब है Prony Brake Dynamometer। ये क्या चीज़ है, देखिए हमने यूज़ करना है, डायनामोमीटर का यूज़ क्या है कि हमने पावर, कहीं की पावर पता करनी है, मतलब टॉर्क, पहले हम टॉर्क पता कर लेते हैं और उसके अकॉर्डिंगली हम पावर पता कर लेते हैं। हमें पावर पता करनी है किसी शाफ्ट की, शाफ्ट घूम रही है, चाहे वो इंजन की शाफ्ट है, चाहे वो कोई मोटर की शाफ्ट है, कोई शाफ्ट घूम रही है, तो हमें चाहिए कि उसमें पावर कितनी है। तो वो उस पावर को पता करने के लिए हमने डायनामोमीटर्स बनाए हुए हैं। तो अलग अलग तरह के डायनामोमीटर्स हैं, उनमें से एक जो टाइप है वो है Prony Brake Dynamometer। तो अगर हम एक्सपेरिमेंट में देखते हैं ना, जब हम लैब में एक्सपेरिमेंट करते हैं तो वो कुछ इस तरह का दिखता है। देखो ये आपने देखा होगा, I hope कि आपने ये लैब में देखा हो। कुछ स्कूल सॉरी कॉलेजेस में लैब में होता है ये, मोस्टली uh, ये टूटा मिला मिलता है, इसका वुडन ब्लॉक ये जो होता है ना वो मोस्टली टूटा हुआ होता है। तो हमारे पास जो लैब में होता है ना वो कुछ इस तरह का होता है कि ये शाफ्ट है, जिस शाफ्ट जो है ना वो छोटी है, उसके ऊपर पुली लगाई हुई है, ये पुली लगाई हुई है, और इस पुली को क्या करना है, इससे हैंडल से रोटेट करना है। अभी हमारे पास ये क्या है, मोटर से नहीं कनेक्ट किया हमने, यहाँ से हाथ से ही कनेक्ट कर रखा है, इसको मूव करने के लिए हमने बनाया हुआ है। और इसको ऊपर लगाया हुआ है, ये देखिए वुडन का ब्लॉक है हमारे पास, ये वुडन का ब्लॉक है। ये क्या करेगा, जब एक्चुअल में क्या होता है कि हमारे पास यहाँ पे मोटर होगी, तो मोटर की शाफ्ट होगी, तो वो रोटेट कर रही होगी। जब वो रोटेट कर रही है तो हम क्या करेंगे, उसके ऊपर वुडन के ब्लॉक टच में लाएंगे। वो जो टच में आएंगे इसके साथ, तो उसको क्या करेगा, वो धीरे धीरे उसके ऊपर फोर्स लगाएंगे। फोर्स किसके हेल्प से, ये देखो इधर से एक तरफ से इसे पकड़ लिया, स्प्रिंग स्केल की मदद से यहाँ से पकड़ लिया, जिससे हमें इसका फोर्स पता लग सके। और यहाँ पे ये वेट्स है, ये वेट्स हम ज़्यादा दूर रख के, जैसे दूर रखते हैं ना तो हमें इस मोमेंट जो हम पढ़ते हैं ना मोमेंट के बारे में, फोर्स इंटू डिस्टेंस, तो ज़्यादा दूर से फोर्स लगाते हैं, उसके कारण मोमेंट जो है वो ज़्यादा एक्ट होती है। अब ये क्या करेगा, एक तरह से दबाएगा, क्या करेगा, ब्रेक लगाएगा। ठीक है, आप ये छोड़ दो, अगर इसको ऑनलाइन नहीं लगाना, हाथ से दबा दो, लेकिन प्रॉब्लम ये ना हमारे हाथ की फोर्स कितनी है हमें नहीं पता, इसलिए हमें वेट्स रखने पड़ते हैं। तो वेट्स जब रखोगे तो ये घूम रहा होगा, घूमते घूमते जब ब्रेक लग जाएगी, कितने वेट लग, लगा, कितना वेट लगा उसको रोकने के लिए, ठीक है, तो वो, वो वेट जरूरी है। उस वेट से हम इसकी पावर पता लग, लग सकते हैं, हम टॉर्क पता कर सकते हैं। हम इस चीज़ को समझो, सामने वाला कितना ताकतवर है, ठीक है, ये कितनी ताकत है उसको रोक के पता लगेगा, तो इसलिए हमने इसको रोकना है। तो उसके इस एक्सपेरिमेंट से हम ये पता करते हैं। तो वो अगर आप बुक में देखोगे ना तो बुक में इस तरह का आपको दिखेगा, कुछ इस तरह का दिखेगा कि ये आर्म है, यहाँ पे ये आर्म है बड़ी, और ये वुडन का ब्लॉक है जो मैंने उसमें दिखाया था, जो वुडन वाला ब्लॉक था वो सेम इसी तरह का यहाँ पे है, और ये शाफ्ट है, ठीक है। अभी ये अंदर जो है ये छोटी ये शाफ्ट है, इसके ऊपर पुली लगा देते हैं क्योंकि हमारे पास शाफ्ट जो है छोटी होती है तो इसके ऊपर पुली इसलिए लगानी पड़ती है। तो हमारे पास ये पुली है और ये इसका रेडियस होगा पुली का, और ये देखिए फोर्स जो है जो इसको रोकने के लिए लग रही है, टेंजेंशियल फोर्स लगेगी, और वो जो फोर्स होगी हमारे पास वो फोर्स एफ इस तरह से हमने यहाँ पे दिखा दी है। अब इसको रोकने के लिए फोर्स लगा कौन रहा है, मैंने क्या कहा था, वेट लगा रहा है। अब वेट लगा रहा है तो वेट क्या करेगा, वेट करेगा मोमेंट क्रिएट करेगा ना, मोमेंट। तो हमारे पास मोमेंट मतलब इस केस में देखें तो टॉर्क बोल दें, तो वेट और ये एल डिस्टेंस, ये क्या क्रिएट करेगा, torque W into L is equal to क्या होगा इस एफ इंटू आर के। हमने इस चीज को समझो कि एक तरफ से इधर से फोर्स, एक इधर से फोर्स, दोनों को बैलेंस करना है बस। ये घूम रहा है, घूम रही है जो फोर्स, फोर्स इंटू रेडियस, ये वाला जो हमारे पास टॉर्क होगा इक्वल टू होना चाहिए इसके। तो ये दूर इसीलिए तो बनाया है कि कम वेट लगाना पड़े यहाँ पे, तो मोमेंट को समझ रहे हो ना, तो इसलिए दूर लगाया है, ज़्यादा लंबे लेंथ इसलिए किया ताकि कम वेट से ही इसको रोक सके। तो अगर इसको सीधा रोकना पड़ जाए ना, बहुत ज़्यादा वेट हमें यूज़ करना पड़ेगा, तो वो उसकी बजाय हमने लेंथ बड़ी कर ली, तो इसलिए ये करते हैं, ठीक है। ये भी इस तरह का डायग्राम आपको दिख जाएगा बुक में, तो इस तरह का आपको डायग्राम दिखेगा। और यहाँ पे स्प्रिंग होता है तो उसको एक्सप्लेन कर दूँ, यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है और यहाँ पे ये वुडन ब्लॉक्स हैं और ये वेट है और ये स्टॉपर है। स्टॉपर के ऊपर और नीचे जाने की एक लिमिट होगी, उसको वो लिमिट को वो दिखा रहा है। यहाँ पे काउंटर वेट है कि काउंटर वेट दो वेट इस तरफ, इस तरफ काउंटर वेट, दो वेट हो गए। तो हमारे पास देखिए इसमें अगर फॉर्मूले की बात करें तो हमारे पास we note that the brake power of the engine, तो हमें फॉर्मूला पता है work done per minute upon sixty करते तो सेकंड में आ जाएगा। तो, तो हमारे पास वर्क डन क्या होगा, torque into two pi N by sixty. तो हमारे पास टॉर्क क्या है, डब्ल्यू इंटू एल, जो हमने पीछे डब्ल्यू इंटू एल निकाल लिया था ना, डब्ल्यू इंटू एल, तो ये डब्ल्यू इंटू एल यहाँ पे पुट कर देना है, into two pi N by sixty कर देना है। तो ये फॉर्मूला है, बड़ा ईजी सा है और आई होप कि ये चीज़ आपको समझ आई होगी। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ आई होगी। और एम सी क्यूज़ आप देखना चाहते हैं, उसकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं और मेरी और ज़्यादा वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैं लिंक दे रहा हूँ नीचे, ये मेरी वेबसाइट का लिंक है, वहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। मेरी वेबसाइट को भी प्रमोट करें, आप इसको शेयर कर सकते हैं फ्रेंड्स के साथ। Thank you, thank you so much. Next video में फिर से मिलेंगे।